Hello everyone, myself Muskan Sharma and welcome you all to the Udit Pharmacy. तो आज हम हमारा D.Pharma 1st year का जो सब्जेक्ट है that is Human Anatomy and Physiology, उसका जो सर्कुलेटरी सिस्टम चैप्टर है उसके इंपॉर्टेंट MCQs आज डिस्कस करने वाले हैं। हार्ट से रिलेटेड इसमें ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं। आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें एंड आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे हम डेली क्विजेज अपडेट करते हैं। फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं एंड ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्या लिखा है, human heart is surrounded by how many layers. हमसे पूछा है कि ह्यूमन हार्ट के अराउंड या सराउंड कितनी लेयर्स होती हैं। तो जैसे ये हमारा ह्यूमन हार्ट है, मैं रफली अगर डायग्राम ड्रॉ करूँ तो एक ये लेयर हो गई, ठीक है, दूसरी ये लेयर होगी और तीसरी ये लेयर होगी। हमारी टोटल कितनी होती हैं, थ्री लेयर्स होती हैं हार्ट के सराउंडिंग में। कौन कौन सी हमारी, पेरिकार्डियम सबसे बाहर वाली, मायोकार्डियम मिडल वाली और फिर होती है हमारी एंडोकार्डियम जो कि सबसे इनर वाली होती है, ठीक है। तो हमारी हार्ट की तीन लेयर है, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम और एंडोकार्डियम। सो करेक्ट आंसर क्या है हमारा, option C, that is three. One नहीं है, टू नहीं है, फोर नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, veins carry deoxygenated blood except. क्या बोला है कि वेन्स हमें पता है जो हमारी जनरली कैरी करती हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को, मतलब जो इम्प्योर ब्लड होता है उसे लेके जाते हैं। इम्प्योर माने तो कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा बाइंड हुआ हुआ है हीमोग्लोबिन के साथ, ठीक है। तो हमारा क्या है, जो कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा है तो उनको बोलते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो जो वेन्स होती हैं बॉडी की वो सारी की सारी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जाती है, एक्सेप्ट एक ऐसी वेन होती है जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जाती है। तो ऐसी कौन सी वेन होती है ये पूछा है। तो जैसे ही हमारा हार्ट है, राइट एट्रियम हो गया, लेफ्ट एट्रियम हो गया, राइट वेंट्रिकल हो गया, लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया, ठीक है। तो ये हमारे फॉर सपोज ये हमारे क्या है, लंग्स हैं, ओके। तो लंग्स से जब हमारा ब्लड प्यूरिफाई होके लेफ्ट एट्रियम में आता है तो उसे लाता कौन है, पल्मोनरी आर्टरी लाती है, सॉरी पल्मोनरी वेन लाती है। कौन लाता है, पल्मोनरी वेन लाती है। और ये वेन में हमारा ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, क्योंकि वो प्योर होके आया है ना, तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है जो कि लेफ्ट एट्रियम को हमारा पहुंचाया जाता है, ठीक है। तो वैसे तो वेन्स कैरी करती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, लेकिन एक ऐसी वेन है जो कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, वो कौन सी है हमारी, पल्मोनरी वेन। आयोटिक भी नहीं है, सबक्लेवियन भी नहीं है, नन ऑफ the above है नहीं, क्योंकि हमारा बी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या लिखा है, arteries carry de sorry arteries carry oxygenated blood except. बोला है जो आर्टरीज है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती है एक्सेप्ट, वही वेन वाला क्वेश्चन हो गया। हमें पता जो हमारी बॉडी की आर्टरीज हैं वो सारी की सारी क्या करती हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करती हैं, मतलब प्योर ब्लड को। किसको लेके जाती हैं ये? प्योर ब्लड को लेके जाती हैं जिसमें हमारा ज़्यादा ऑक्सीजन डिजोल्व होता है। लेकिन एक ऐसी हमारी आर्टरी है जो कि क्या करती है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जाती है। किसको लेके जाती है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को। तो ऐसी कौन सी है हमारी आर्टरी? तो जैसे ये हमारा हार्ट है, ठीक है, और ये हमारे राइट एट्रियम, ठीक है, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल, तो और ये हमारे क्या है, लंग्स हैं, ठीक है। राइट वेंट्रिकल से एक हमारी आर्टरी जाती है, वो कैरी करती है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लंग्स से, ताकि लंग्स में जाके वो प्यूरिफाई हो सके, ठीक है। तो वो कौन सी है हमारी पल्मोनरी आर्टरी। कौन सी लेके जाती है? पल्मोनरी आर्टरी हमारी लेके जाती है राइट वेंट्रिकल टू लंग्स में ब्लड सप्लाई को, ठीक है। सो रेडियल भी नहीं है, ब्रेकियल भी नहीं है, नन ऑफ the above है नहीं। करेक्ट ऑप्शन क्या है हमारा? Pulmonary artery. ओके, सो अगर आपने हमारी Udit Pharmacy क्लासेस की एप्लीकेशन अभी तक नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें हमने D pharma 1st year और सेकेंड ईयर दोनों के वीडियो लेक्चर्स को कवर किया हुआ है डिटेल में। अगर आपको थ्योरी पढ़नी है तो आप वहां से पढ़ सकते हैं, और अगर आपको कोर्सेज से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप इस नंबर पर कॉल करके पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या लिखा है? Which valve is present between right atrium and right ventricle? Bicuspid valve, tricuspid valve, mitral valve या नन ऑफ the above. हमें बोला है कि कौन सा वैल्व, वैल्व मैंने बताया था तब भी दरवाजा होता है एक तरह का, कौन सा ऐसा दरवाजा है जो कि प्रेजेंट होता है राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में। तो जैसे ये हमारा हार्ट है, ठीक है, ये हमारा राइट एट्रियम हो गया, ये हमारा लेफ्ट एट्रियम हो गया, ये हमारा राइट वेंट्रिकल हो गया, ये हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया, ठीक है। तो अब दरवाजे की बात करें, पूछा राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में, तो ये हमारा वाल्व हो गया, इसको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व। क्या बोलते हैं? Tricuspid valve. और जो हमारा लेफ्ट के बीच में होता है उसे बोलते हैं बाइकस्पिड वाल्व, या इसका दूसरा नाम भी होता है जिसको बोलते हैं मिट्रल वाल्व, ठीक है। तो हमसे पूछा राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल, तो ये हमारा कौन सा है? Tricuspid valve. So our correct answer is option B. Bicuspid नहीं है, वो लेफ्ट के बीच में होता है। मिट्रल वाल्व तो दूसरा नाम बाइकस्पिड का, ये नन ऑफ the above है नहीं क्योंकि हमें राइट ऑप्शन मिल गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल देंगे। क्या बोला है? Duration of each cardiac cycle. हमें बोला जो पूरी कार्डियक साइकिल है कि हार्ट में हमारा ब्लड आता है, ब्लड हमारा हार्ट में आता है, ठीक है, फिर वो लंग्स में जाता है प्यूरिफाई होने, और फिर वो वापसी हार्ट में आता है, ठीक है, और हार्ट हमारी बॉडी को सप्लाई करता है। तो ये जो सारा हमारा कार्डियक साइकिल है पूरा का पूरा, ये कितना टाइम लेता है? 0.8 सेकेंड, 1 सेकेंड, 0.4 सेकेंड या टू, अ, 0.2 सेकेंड। तो हमारा करेक्ट आंसर है 0.8 सेकेंड। पूरे हमारे ब्लड को हार्ट में मूव करने के लिए कितने, अ, सिस्टोल, डायस्टोल, कंट्रैक्शन, रिलैक्सेशन, ये सारी मिला के हमारा क्या होता है, 0.8 सेकेंड लगते हैं टोटल।
ठीक है, so our correct answer is option A. Next question की तरफ मूव करेंगे। क्या लिखा है, which is known as the pacemaker of the heart. मतलब जो पेस बनाता है हार्ट की, जो इम्पल्सेस बनाता है हार्ट की, वो कौन है, हमसे ये पूछा है। Is it S A node, AV node, bundle of His और परकिंजे फाइबर्स। तो जैसे ये हमारा हार्ट का मैं रफली डायग्राम ड्रॉ कर रही हूँ, जैसे ये हमारा हार्ट है, ये राइट एट्रियम हो गया, ये लेफ्ट एट्रियम हो गया, ये राइट वेंट्रिकल हो गया, ये लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया, ठीक है जी। तो राइट एट्रियम की वॉल पे अपर साइड पे हमारा होता है एसए नोड। क्या होता है? SA node. फिर हमारा बीच में इंटर हमारे पास एट्रियम सेप्टम में होता है एवी नोड, एवी नोड। फिर यहाँ से हमारे आते हैं बंडल ऑफ हिस, दो निकलते हैं, कौन? बंडल ऑफ हिस. और फिर हमारे जो वेंट्रिकल्स को कवर करते हैं वो हमारे होते हैं परकिंजे फाइबर, वो हमारे होते हैं परकिंजे फाइबर। तो यही हमारी हार्ट बीट सेट करते हैं, यही हमारी इम्पल्सेस को हार्ट में कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन यही जनरेट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास जैसे ये एसए नोड से हमारी इम्पल्सेस स्टार्ट हुई, कहाँ से? एसए नोड से। जस्ट अ सेकेंड मैं इंक कलर चेंज करूँ। एसए नोड से हमारी क्या है, इम्पल्सेस स्टार्ट हुई। एसए नोड बनाएगा, कहाँ भेजेगा? एवी नोड के पास। एवी नोड से आगे जाएगी बंडल ऑफ हिस में, बंडल ऑफ हिस से आगे कहाँ जाएगी हमारी परकिंजे फाइबर में। तो ऐसे इम्पल्स हमारी जनरेट होती है। तो शुरू कहाँ से होती है? एसए नोड से। तो एसए नोड को ही बोला जाता है पेस मेकर ऑफ हार्ट, क्योंकि यहीं से ही इम्पल्सेस हमारी स्टार्ट होती है। So correct answer is SA node. AV node second आता है, बंडल ऑफ हिस थर्ड आता है और परकिंजे फाइबर लास्ट आता है, तो वो नहीं है। SA node is the first one to generate impulse, इसीलिए इसको बोला जाता है पेस मेकर ऑफ हार्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। क्या लिखा है, what will be the cardiac output if the stroke volume is 70 and the heart rate is 72 per minute. हमें बोला है कि हमें कार्डियक आउटपुट निकालना है अगर स्ट्रोक वॉल्यूम हमें 70 दिया हुआ है और हार्ट रेट हमें 72 गिवन है। तो कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला होता है stroke volume into heart rate. तो सीधी सी बात है, स्ट्रोक वॉल्यूम गिवन है हमें जो कि 70 है और हार्ट रेट भी गिवन है जो कि 72 है। तो जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 5040। तो कार्डियक आउटपुट हमारा मिलीलीटर में होता है, तो cardiac output is equal to 5040 millilitre. तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, करेक्ट आंसर क्या है 5040। तो अगर पेपर में आपको आ जाता है कि स्ट्रोक वॉल्यूम गिवन है, हार्ट रेट गिवन है और कार्डियक आउटपुट निकालना है, तो आपको ये फॉर्मूला टिप्स पे लर्न होना चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। क्या बोला है, normal BP of an adult, blood pressure normal कितना होता है किसी एडल्ट का? ब्लड प्रेशर नॉर्मल कितना होता है एडल्ट का? तो ब्लड प्रेशर में भी हमारे पास दो क्वांटिटीज आती हैं, एक होती है सिस्टोलिक जो कि कंट्रैक्शन के टाइम पे आती है और एक होती है डायस्टोलिक जो कि हमारी रिलैक्सेशन के टाइम पे आती है, ठीक है। तो सिस्टोलिक नॉर्मल होता है 120 और डायस्टोलिक होता है 80। प्रेशर की यूनिट के एम एम एच एच जी और 80 एम एम एच जी। तो बोला जाता है कितना, 120 बाई 80 एम एम एच जी, इसको नॉर्मल माना जाता है ब्लड प्रेशर। तो करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन बी। 130 बाई 70 नहीं है, 120 बाई 60 नहीं है, नन ऑफ द अबव है नहीं, तो करेक्ट ऑप्शन क्या है हमारा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। क्या लिखा है, which equipment is used to measure the blood pressure. अगर हमें ब्लड प्रेशर मापना है तो हम कौन से इक्विपमेंट का यूज करेंगे? पल्स ऑक्सीमीटर का, स्पायरोमीटर का, स्फिग्मोमैनोमीटर का या किसी का भी नहीं करेंगे? तो पल्स ऑक्सीमीटर हमें क्या बताता है, हमारा हार्ट रेट बताता है, ठीक है, हमारा S P O two level बताता है। आजकल तो काफी सुना होगा पल्स ऑक्सीमीटर के बारे में। स्पायरोमीटर हमारा लंग कैपेसिटी बताता है, लंग की कैपेसिटी बताता है। स्फिग्मोमैनोमीटर को बोला जाता है दूसरे वर्ड में बीपी एपरेटस। क्या बोला जाता है, बीपी एपरेटस। और यही हमारा स्फिग्मोमैनोमीटर ही है जो कि ब्लड प्रेशर मेजर करने के काम आता है, ठीक है। None of the above incorrect, spirometer incorrect, pulse oximeter incorrect. Correct क्या है हमारा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। क्या लिखा है, what do you mean by tachycardia. हमें बोला है टेकीकार्डिया का मतलब क्या होता है, increased breathing rate, decreased breathing rate, increased heart rate और डिक्रीज्ड हार्ट रेट। तो एक एक करके ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। इंक्रीज्ड ब्रीदिंग रेट को बोला जाता है टेकिपनिया। क्या बोला जाता है, टेकिपनिया। डिक्रीज्ड ब्रीदिंग रेट को बोला जाता है ब्रेडिपनिया, ब्रेडिपनिया। इंक्रीज्ड हार्ट रेट को बोला जाता है टेकीकार्डिया, टेकीकार्डिया। और डिक्रीज्ड हार्ट रेट को बोला जाता है ब्रेडिकार्डिया। क्या बोला जाता है, ब्रेडिकार्डिया। तो याद रखना, टेकी मतलब कि तेज हो रही है कोई चीज और ब्रेडी मतलब कोई चीज स्लो हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें टेकीकार्डिया पूछा है तो टेकी का मतलब क्या होता है हमारा, यहाँ से देख सकते हैं increased heart rate, heart rate हमारा बढ़ रहा है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या है हमारा, ऑप्शन सी। बाकी के हमारे क्या है, गलत ऑप्शन है। So this is all about today's video. Hope आपको अच्छे से समझ आ गया हो। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड अगर आपने अभी तक हमारे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाके उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वहाँ पे हम nursing and medical videos upload करते हैं। Thank you.